Hello students, RCI education आपकी ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्रिय विद्यार्थियों, कृषि रसायन में अपना लेसन नंबर 1 डिस्कस कर रहे थे। आज का टॉपिक है अपना सार्थक अंक। इसकी बात करेंगे बेटा, सार्थक अंक। पिछली क्लास में अपन ने बात की थी रसायन विज्ञान का मापन, जिसमें अपन ने दो शब्दों की व्याख्या की थी, यथार्थता और परिशुद्धता। देखिए बेटा, सार्थक अंक अपन क्या कर रहे हैं, किसी भी राशि का, कौन सी राशि, भौतिक राशि जो होती है, मैंने आपको भी बताया था पिछली क्लास में, भौतिक राशि लंबाई, द्रव्यमान, ताप, दाब, बल, ये सब क्या होती है, भौतिक राशियां। तो भौतिक राशि का मापन क्या हो अपने पास में, उसका परिणाम शुद्ध रूप से हो। क्या हो बेटा, उसका शुद्ध रूप से हो, तो उसके परिणाम के जो आपके डाटा होते हैं उसका क्या हो, अर्थपूर्ण मान जो होता है, क्या होता है, अर्थपूर्ण मान होता है, उनके अंकों की संख्या को, उनके अंकों की संख्या को, कितने अंक है, 1 है, 2 है, 3 है, क्या कहा जाता है, सार्थक अंक कहा जाता है। ध्यान से सुनो, किसी भी भौतिक राशि के मापन में परिणाम क्या प्राप्त होना चाहिए आपका, शुद्ध रूप से प्राप्त होना चाहिए, तो उसके परिणाम के अर्थपूर्ण अंकों की संख्या को क्या कहते हैं, सार्थक अंक कहते हैं। क्लियर बेटा? अब आपको जैसे ये आपके कुछ अंक दिए हुए हैं, कुछ परिणाम दिए हुए हैं, इनमें आपको क्या लिखना है, सार्थक अंक लिखना है। क्या लिखना है बेटा, सार्थक अंक लिखना है। तो यहाँ पर इनके लिखने के लिए अपन कुछ नियमों की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे, सार्थक अंक लिखने के लिए कुछ नियमों की बात करेंगे। नियमों की बात करें तो नंबर 1 बात करते हैं, जिसमें जीरो नहीं होता है, बिना जीरो वाली जो परिणाम होता है वो क्या होते हैं सारे, मतलब 1 से लेकर 9 तक के सभी अंक क्या होते हैं, सार्थक अंक होते हैं। 1 से लेकर 9 तक के सभी अंक क्या होते हैं आपके, सार्थक अंक होते हैं। क्लियर बेटा? दूसरी चीज, दूसरा नियम है, यदि अपने पास में दशमलव नहीं है, परिणाम में क्या नहीं है, दशमलव नहीं है, तो उस कंडीशन में आपका जीरो कहां लगाओ, आगे लगाओ या पीछे लगाओ, मतलब कहीं अपन बाईं ओर लगाओ या दाईं ओर लगाओ, उस कंडीशन में अपन जीरो को क्या नहीं करते, सार्थक अंक में इंक्लूड नहीं करते, सार्थक अंक में शामिल नहीं करते। तीसरी चीज है, अगर दशमलव युक्त परिणाम है, क्या बोल रहा हूं बेटा मैं, दशमलव युक्त परिणाम है, दशमलव युक्त परिणाम है, क्या है बेटा, दशमलव युक्त परिणाम है, तो उस कंडीशन में अगर अपने पास में जीरो कहाँ है, आपका बाईं ओर है, जीरो कहाँ है, बाईं ओर है, तो उस कंडीशन में इसको अपन सार्थक अंक नहीं मानेंगे। इसको क्या नहीं मानेंगे, सार्थक अंक नहीं मानेंगे। और अगर जीरो आपका कहाँ है, दाईं ओर है, कहाँ पे है बेटा, दाईं ओर है, तो उस कंडीशन में इसको क्या मानेंगे अपन, सार्थक अंक मानेंगे। तो ध्यान दीजिए, दशमलव नहीं है तो जीरो कहीं भी हो तो सार्थक अंक नहीं होगा, और दशमलव युक्त परिणाम है तो जीरो बाईं ओर होने पर सार्थक अंक नहीं है, और जीरो दाईं ओर है तो सार्थक अंक है। कितने नियम हो गए आपके, तीन नियम। और अगर अपने पास में परिणाम क्या हो, 10 की घातांक में हो, किसमें हो बेटा, 10 की घातांक में हो, तो घातांक को क्या नहीं मानते, सार्थक अंक नहीं माना जाता। परिणाम किसमें हो, 10 की घातांक में हो, तो जितने भी घातांक चाहे प्लस में हो या माइनस में हो, उसको सार्थक अंक नहीं माना जाता। फिर अपने पास आती है, अगर अपन परिणाम को क्या करते हैं, गुणा करते हैं, भाग करते हैं, जोड़ करते हैं, बाकी करते हैं। ध्यान देना बेटा, ये चार क्रियाएं अगर अपन करते हैं किसी भी परिणाम की, तो उस कंडीशन में क्या होता है, उस कंडीशन में जितनी संख्या अपन काम में लेते हैं, जैसे चार संख्या अपन ने काम ली, तो चार संख्या में जितने कम सार्थक अंक वाली संख्या होगी तो उसका परिणाम उतनी ही सार्थक अंक वाली संख्या में आपको प्राप्त करना है। ध्यान देना, गुणा भाग जोड़ बाकी करने में अपन जितनी संख्या काम में ले रहे हैं तो उसमें से सबसे कम सार्थक अंकों वाली संख्या के अनुसार ही उसका परिणाम अपन लिखेंगे। उसके परिणाम में उतने क्या होने चाहिए बेटा, सार्थक अंक होने चाहिए। इसके लिए अपन यहाँ पर कौन सी क्रिया काम में लेते हैं, निकटतम, निकटतम इसको बोला जाता है राउंड ऑफ। क्या बोलते हैं इसको, राउंड ऑफ करना कहते हैं। तो राउंड ऑफ करने के आपको नियम बता देता हूं। यदि अंतिम संख्या, ध्यान देना, अंतिम अंक आपका, अंतिम संख्या आपकी 5 से ज्यादा है, क्या है, 5 से ज्यादा है, तो अपन बढ़ा देते हैं। जैसे अपने पास में 6 है तो इसको राउंड ऑफ करना है 26 को, तो अपन क्या लिखेंगे, 3 लिखेंगे। और अगर 5 से कम है तो कम कर देते हैं, जैसे ये 24 है तो इसको क्या लिखेंगे बेटा, 2 लिखेंगे। यदि अपने पास में 5 है, अंतिम संख्या क्या है, 5 है, तो उस कंडीशन में इससे पहले का अंक, जैसे मैंने बात की 4 और अपने पास में 55, 45 और 55। अब अंतिम संख्या क्या है, 5 है। ठीक है, तो इससे पहले कि आपकी अगर सम संख्या है तो अपन कम कर देंगे, तो राउंड ऑफ क्या लिखेंगे इसको 4, और अगर विषम संख्या है तो इसको बढ़ा देंगे तो क्या लिख देंगे अपन 6। ध्यान रहेगा, देखो राउंड ऑफ करने के नियम, अंतिम संख्या 5 से बड़ी है तो अपन संख्या को बढ़ा के लिखेंगे, अंतिम संख्या 5 से छोटी है तो संख्या को कम करके लिखेंगे। जैसे 26 को राउंड ऑफ किया तो कितना लिख दिया हमने, 30 के बराबर है। 24 को राउंड ऑफ किया तो क्या है, 20 के बराबर है। अगर 5 है अंतिम संख्या तो उसमें अपन क्या देखेंगे, उससे पहले का अंक सम है या विषम है। अगर सम है तो कम कर देंगे, मतलब 4, 45 का अपन किसके रूप में 40 मतलब 4 लिखेंगे, 55 को किसकी तरफ ले जाएंगे 60 मतलब 6 लिखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर अपन आप उदाहरण सोल्व करते हैं। उम्मीद करता हूं कि ये नियम आपको समझ में आ गए होंगे। तो देखिए इनमें पूरी संख्या क्या है, 1 से लेकर 9 तक है, तो कितने सार्थक हो गए, 3 सार्थक अंक हो गए। इसमें दशमलव है, दशमलव वाले में आपका 0 देखना है, 0 कहाँ पर है, 0 आपका कहाँ पर है, बाईं ओर है, तो ये इंक्लूड नहीं होगा। ठीक है, इसमें आपका दशमलव नहीं है तो 0 आगे हो या पीछे हो नहीं इंक्लूड किया जाता है। इसमें भी कितने होंगे आपके, 3 होंगे। ये दोनों क्या है आपकी घातांक वाली है, तो घात को अपन किसमें, सार्थक अंक में शामिल नहीं करते हैं। तो 1 2 3 4, यहाँ 4 हो जाएंगे, यहाँ पर कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। अब देखो इसमें दशमलव दिया हुआ है, 0 कहाँ है आपका, दाईं ओर है, उस कंडीशन में आपका 0 सार्थक अंक होगा, तो 1 2 3 4 5। अब एक चीज और ध्यान देना बेटा, चाहे दशमलव वाली हो चाहे आपकी सामान्य संख्या हो, बिना दशमलव वाली हो, अगर 0 कहाँ हो, मध्य में हो, 0 कहाँ हो बेटा, मध्य में हो, तो हमेशा हमेशा वो क्या होता है, सार्थक अंक होता है। 0 कहाँ हो के पास में, मध्य में हो, तो वो हमेशा क्या होता है आपका, सार्थक अंक होता है। देखिए कंडीशन कैसे, जैसे मैंने लिखा आपका 0.040607 4 0 0.040708, एक संख्या लिखी मैंने 6009। ठीक है, तो इसमें जो सार्थक अंक है तो ये वाला 0 सार्थक अंक नहीं है, परंतु ये दोनों 0 क्या है, सार्थक अंक है। टोटल हो जाएंगे अपने पास में 5। इसमें दशमलव नहीं है परंतु 0 कहाँ है आपका, बीच में है, इसमें हो जाएंगे आपके सार्थक अंक 4। आपने लास्ट टाइम बताया था, इसकी बात कर लेते हैं, दशमलव दिया हुआ है 1 2 3 4 5, टोटल हो जाएंगे आपके 5। क्लियर। तो यहाँ पर जो अपने पास में अब मैंने आपको एक संक्रिया दे रखी है गुणा करना, तो इसमें आपके पास में आएगा जो आंसर आता है वो आता है आपका 15.62। कितना आता है बेटा? 15.62। तो यहाँ पर देखिए इसका सार्थक अंक कितना है? 1 2 3 4, इसके 4 है, इसके कितने? 1 2 3, इसके कितने आपके 3 है। कितने बेटा? 3 है। और अपना जो आंसर आया है उसमें सार्थक अंक अभी कितने आ रहे हैं? 4 आ रहे हैं। इसका मतलब इसको क्या करेंगे अपन? राउंड ऑफ करेंगे। क्या करेंगे? Round off. तो राउंड ऑफ किसको किया जाता है? अंतिम दो संख्याओं को, अंतिम दो संख्याओं को। अब अंतिम संख्या जो है वो क्या है? 5 से छोटी है, उस कंडीशन में इसको कम कर देंगे। कम का मतलब है 62 से कम कहां पे जाएंगे? 60 से, और 60 का क्या लिखेंगे बेटा? 6 लिखेंगे। तो इसका आंसर आ जाएगा अपने पास में 15.6, जो इसमें 3 सार्थक अंक है और एक किसके बराबर है? इस वाली संख्या के सार्थक अंक के बराबर है। क्लियर? तो ये अपन ने सार्थक अंक की परिभाषा, उसके नियम और कुछ उदाहरण अपन ने लिखे हैं। इसके अलावा आपको बुक में भी उदाहरण दे रखे हैं, उनको देख के आपको समझिएगा। उम्मीद करता हूं कि इन उदाहरणों से, नियमों से आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही। वीडियो को आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you class.